हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। भाई लोग, आज हम आईपीएल यानी कि इंडियन टी ट्वेंटी लीग का आरसीबी यानी कि bangalore vs Kolkata के बीच जो मैच होने वाला है उसके बारे में मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कि इसमें आप अपनी dream11 team कैसे बना सकते हो। ड्रीम11 हो गया, माई टीम हो गया, माई इलेवन सर्कल हो गया, जो भी आप खेलना चाहो मैं आपको सब कुछ बताऊँगा, ठीक है। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही स्पेशल होने वाला है, तो आपको पूरी तरीके से पहले तो देखना पड़ेगा, तभी आप इसमें अपनी तरफ से आपको किसी की भी हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको सब कुछ बता दूंगा ताकि आप अपनी जो है टीम इजी तरीके से बना सको और जीत सको, ठीक है। और मैं दोस्तों इस आईपीएल में बहुत सारा विन कर चुका हूँ, ठीक है, जिसका इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, उसका लिंक नीचे है। अगर आपको भी आईपीएल में भाई लोग आईपीएल में फैंटेसी से प्लस गेम खेलकर जीतना है, वो भी बिल्कुल फ्री में, तो वो सब टेलीग्राम चैनल पे आपको मिलेगा, लिंक नीचे है, ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो अभी बात करूँ विकेट कीपर सेक्शन से, पहले तो पिच दोस्तों बैटिंग लाइनअप ही होने वाली है, वो तो आपको पता ही होगा, ठीक है, और पेस के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी, वो सही बात है। बाकी दोस्तों यहाँ पे फिल सोल्ट की बात करूँ तो काफ़ी एक अच्छा दोस्तों यहाँ पे पहला गेम खेला था, आपने देखा होगा बहुत ही बढ़िया तरीके से, ठीक है, जिसको हम मिस करके नहीं चल सकते। जहाँ पे यहाँ पे दिनेश कार्तिक और अनुज रावत की बात करूँ तो पहले दोनों के दोनों मैचेस में दोस्तों इसको खेलने की बारी आ गई थी, लेकिन अभी उसका चांस बहुत ही दोस्तों कम लग रहा है मेरे को। अगर पहली दोस्तों आरसीबी की बैटिंग आती है तो भी बहुत ही कम चांस है कि ये दोनों को दोस्तों मौका मिले खेलने का, दोनों की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी के लिए दोस्तों स्मॉल लीग के लिए मैं दोनों को सजेस्ट नहीं करूँगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे दोस्तों स्मॉल लीग की बात करूँ, स्मॉल लीग की टीम कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पे हम उसको, अ, स्मॉल लीग में पहले तो विराट कोहली को ले लेंगे, ठीक है, फाफ डु प्लेसिस को ले लेंगे, क्योंकि दोस्तों अगर हम स्मॉल लीग खेलना चाहते हैं तो हम ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे, जो पहले बैटिंग करने आएंगे वो खिलाड़ी को इसी तरी-, इसी तरीके से पिक कर लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। रिंकू सिंह दोस्तों ले सकते हो, उसका बैटिंग क्रम थोड़ा सा नीचे आएगा, लेकिन उसको अप आने की भी संभावना ज़्यादा है क्योंकि फेमस खिलाड़ी है। और जहां पे श्रेयस अय्यर की बात करूँ तो कप्तान है दोस्तों, वन विकेट हो जाएगा तब ये आ जाएगा वन विकेट डाउन पे। वेंकटेश अय्यर की बात करूँ तो कभी-कभी इंपैक्ट प्लेयर में भी आ सकते हैं, ठीक है, लेकिन उसको अपनी क्रम में बल्लेबाजी करने में भेजेंगे, तो ये वाला खिलाड़ी आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, ठीक है, इसको आप अपनी जो है टीम में पिक कर सकते हो। नीतीश राणा की बात करूँ तो भाई लोग ग्रैंड लीग की एक बहुत ही अच्छी पिक है और बहुत ही टैलेंटेड खिलाड़ी है। अगर आपको ग्रैंड लीग के लिए कोई पिक चाहिए तो ये वाला खिलाड़ी आपके लिए हो सकता है, लेकिन दोस्तों थोड़ा सा नीचे बैटिंग करने आ सकता है, लेकिन मेरे ख्याल से रिंकू सिंह से पहले आ सकता है नीतीश राणा, ठीक है। उसके बाद रजत पाटीदार जिस तरीके से अभी परफॉर्मेंस कर रहा है कुछ खास नहीं भाई लोग, दोनों मैचेस की बात करूँ तो बहुत ही, अ, खास परफॉर्मेंस नहीं किया, बहुत ही सामान्य परफॉर्मेंस दिया भाई लोग उसने, ठीक है। अ, पहले मैच में तो बिल्कुल घटिया। तो दोस्तों यहाँ पे एक जो पीक है अगर खेलता है तो ये ग्रैंड लीग की बहुत ही अच्छी पिक आपके लिए बन जाएगा। वन विकेट डाउन पे आएगा तो भाई लोग अच्छा सा हो जाए, अच्छा सा हो जाएगा, ठीक है।
उसके बाद आगे चलते हैं दोस्तों, आगे ग्लेन मैक्सवेल। ग्लेन मैक्सवेल अभी तक तो उसने अपना जो है जलवा नहीं दिखाया है, लेकिन एंड्रे रसल भाई लोग पहली बात तो ये कि अगर आप स्मॉल लीग खेल रहे हो, बहुत ही सेफ जाना है तो रसल को ले सकते हो, वरना रसल को ड्रॉप करके भी चल सकते हो। लेकिन ड्रॉप करने की बात यह है कि इसकी जगह कोई और आप ले सकते हो। लेकिन ग्रीन दोस्तों, यहाँ पर ग्रीन सबसे पहले आपको पता लास्ट गेम में ऊपरी क्रम में बल्लेबाजी करने के लिए आया था, लेकिन फ्लॉप हुआ था। लेकिन हो सकता है कि वो ऊपर ही बल्लेबाजी करने आए। नारायण ओपनिंग में आया था, हो सकता है कि वो ओपनिंग में जो है ट्राई करता रहे, करता जाए के क्या, ठीक है। उसकी बैटिंग लाइन बहुत लंबी होने वाली है। पहले आप खुद देखिए भाई लोग, जो फिल सोल्ट है उसके साथ नारायण ओपनिंग करने के लिए आएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आएगा श्रेयस अय्यर, उसके बाद दो खिलाड़ी आएंगे रिंकू सिंह और नीतीश राणा, वेंकटेश अय्यर भी है भाई लोग। तब जाके दोस्तों रसल की बारी आती है, ठीक है। इसीलिए इसका बैटिंग क्रम बहुत दो लोग नीचे है, इसीलिए दोस्तों इसको स्टार प्लेयर या तो फिर वाइस कैप्टन बना मैं अभी सजेस्ट नहीं करूँगा आपको, ठीक है। और बैटिंग फ्रेंडली पिच है भाई लोग, बैटिंग फ्रेंडली पिच है, तो इसीलिए दोस्तों अभी मैं सजेस्ट नहीं, भले ही आपको दोस्तों लग रहा हो बहुत ही वीड है ये, लेकिन कभी-कभी ऐसा ट्राई भी आप कर सकते हो, ठीक है। अपनी टीम में ले सकते हो, लेकिन स्टार प्लेयर वाइस कैप्टन किसी और को आप बना सकते हो। ग्लेन मैक्सवेल, क्रिस ग्रीन काफ़ी अच्छे होने वाले हैं, आपने आपने देखा होगा दोनों का काफ़ी अच्छा काम रहता है। उसके बाद दोस्तों स्टार्क को तो पहले गेम में कुछ हासिल नहीं हुआ था, लेकिन बहुत बढ़िया बॉलर है भाई लोग, आप उसको ले सकते हो। उसी तरीके से भाई लोग सिराज भी दोस्तों पहले गेम में कुछ खास नहीं किया था, लेकिन सेकंड गेम में काफ़ी बढ़िया कर गया था, ठीक है। वरुण चक्रवर्ती मिस्टर पिनर है, लेकिन अभी दोस्तों जलवा नहीं दिखा है उसने, ठीक है। जोसेफ ने एक ही एक ही विकेट लिया था, अभी कोई खास कर नहीं रहा है। शर्मा की बात करूँ, सुहेल शर्मा भाई लोग यहाँ पे पिछले कुछ खास, यहाँ पे सब्स्टिट्यूट की बात करूँ तो आया था, लेकिन कुछ खास नहीं खेला था, ठीक है। और यश दयाल की बात करूँ तो काफ़ी इंप्रेसिव दोस्तों बॉलिंग कर रहा है, बहुत ही अच्छी बॉलिंग कर रहा है। हर्षित राणा ने भी पहले गेम में तो आपने खुद देखा होगा, बहुत ही बढ़िया दोस्तों उसने काम किया था। अभी बॉलिंग सेक्शन से बात करूँ, अगर स्मॉल लीग जा रहे हो तो मोहम्मद सिराज काफ़ी अच्छा रहेगा, ठीक है। उसके बाद फास्ट बॉलर के लिए अच्छा अच्छा पिच है तो भाई लोग आप जोसेफ को भी ले सकते हो कि वो भी काफ़ी अच्छा करेगा ऐसा लग रहा है, ठीक है। यश दयाल काफ़ी बढ़िया रहेगा, आप उसको लेना चाहते हो तो। तो प्रीव्यू की बात करो तो प्रीव्यू आपको कुछ इस तरीके से देखना आपको मिल जाएगा। यहाँ पे नारायण और रसल आ जाएगा के के आर की तरफ से। बाकी दोस्तों सिराज है, दयाल है, ग्रीन और तो मैक्सवेल, दोनों को पूरे ओवर नहीं मिलेंगे, छोटे छोटे ओवर मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों यहाँ पे जो है टीम्स, खास करके स्मॉल लीग की बात करूँ तो इसमें कुछ चेंजेस हो सकता है, वो सब दोस्तों लाइनअप जब आएगा तब आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। वो मेन बात है कि टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन करके रख लिए, आके आपको कोई दिक्कत का सामना करना ना पड़े, ठीक है। स्टार प्लेयर वाइस कैप्टन की बात करो भाई लोग, सबसे अच्छा स्टार प्लेयर दोस्तों कोहली के अलावा इसमें मेरे ख्याल से बहुत सेफ की बात कर रहा हूँ, ठीक है। सेफ ऑप्शन कोहली के अलावा मुझे लग नहीं रहा है। बाकी दोस्तों और एक सेफ ऑप्शन है कोहली के साथ आप नारायण ट्राई कर सकते हो, क्योंकि नारायण क्या है ओपनिंग करने के लिए आएगा, बहुत ही अच्छा बॉलर भी है, तो ये वाला काफ़ी अच्छा आपके लिए हो जाएगा कॉम्बिनेशन। बाकी कुछ अलग ट्राई करना चाहते हो तो अलग के लिए दोस्तों ये वाला दो खिलाड़ी है, फाफ डुप्लेसी और श्रेयस अय्यर का कॉम्बिनेशन आप ट्राई कर सकते हो, ये भी काफ़ी बढ़िया रहेगा, ठीक है। और एक तीसरा दोस्तों कॉम्बिनेशन मैं आपको बताऊँ जो आप रेयर केस में ट्राई कर सकते हो, ग्लेन मैक्सवेल के साथ दोस्तों यहाँ पे फील्ड सोल ट्राई करें या वेंकटेश अय्यर ट्राई करें, ठीक है। ये हो गए दोस्तों सारे के सारे स्मॉल लीग के लिए कॉम्बिनेशन। अगर दोस्तों मान के चले कि ग्रीन जो है ऊपरी क्रम में बल्लेबाजी करने के लिए आता है तो ए वाला आपके लिए काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो जाएगा, लेकिन उतना भी कोई सेफ नहीं होगा, ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी अच्छा हो जाएगा। बाकी दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए कुछ प्लेयर्स भी मैंने आपको सजेस्ट किए थे, आई होप आपको जो है पता चल गया होगा। तो इसी तरीके से भाई लोग स्मॉल लीग की बात करूँ, ग्रैंड लीग के भी मैंने आपको टिप्स दे दी है कल, आई होप आप विन करो, ठीक है। अभी दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि क्या बॉलर कैसा कुछ है, उसके हिसाब से यहाँ पे मैंने टीम बना के भी आपको समझा दिया है, उस हिसाब से आपको अपनी टीम बनानी है भाई लोग, खेलना है, ठीक है, तब आपको पता चले और किस तरीके से इन्वेस्टमेंट करना है उसकी वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल है, आप वो जाके देख लीजिए, आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे जो है पता चलेगा कि इसमें कैसे क्या इन्वेस्ट करना है। बाकी तो दोस्तों इसमें जो कुछ भी था वो मैंने आपको बता दिया है, होप आपको अच्छा लगा होगा। बाकी दोस्तों अगर यहाँ तक वीडियो देख ली है तो सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर लीजिएगा, बस आपसे एक यही रिक्वेस्ट है। तो इस वीडियो में इतना ही है भाई लोग, bye bye friends, Hare Krishna, take care.